हवो को इस का Android 10 लेटेस्ट अपडेट अभी फिलाएंगे कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं तो फुल बैटरी डिटेल और क्या है चेंज लोग क्या चेंजमेंट आता है वो साइस चीजे आपके साथ सेर करने हो लाँ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को फुल व आपको 10 देखने को मिलता है वो को इसका जो वर्जन आपको देखने को मिलता है वह 3.1 का वजन वरी 2020 का यहां पर आपको जो सेक्यूरिटी पैच है जो प्रोवाट किया गया है जो एक काफी कमाल का है और 10 जन्वरी का यह बिल्ड है पर यहां पर किरने लेजो यूज किया देखने को मिलता है तो फिंगर्पिंट की सिर्फ सपोर्ट आपको मिलता है तो फिंगर्पिंट में सिर्फ आपको जो APC वाले को जो वर्टिंग मिलेगा गुडिक्स वाले के लिए डेड मिलेगा और आपको नहीं पता है और APC क्या है और APC क्या है तो मैंने एक डिडिके यहां पर option दिया गया है, साथ से इसा display cutout का भी option दिया गया है, जो कि हमारे device के लिए नहीं है, क्योंकि हमारे device में तो कुछ ऐसा है ही नहीं, ठीक है, तो यहां पर display cutout नहीं है, लेकिन अब यहां पर double tap to wake up, जो कि हमें Android 5 वाल रोम में देखनी को मिर गा था, वो enable कर दिया ग लेकिन जल्द ही है, जो इसे fix कर दिया जाएगा, अगर बैटरी में बात करें क्या मिला है, तो smart charging मिल जाता है, लेकिन full speed में आपकर जो charging देखने को नहीं मिलेगा, तापको slow charging मिलेगा, आपको अपने phone को switch off करके charge करना होगा, या फिर जो slow charging के थिरू ही charge करना होगा, ठीक ह जो बैटरी लेक्ट है, तो कर एक भी 30-40% के आसपास के बैटरी अभी लेक्ट बाकी है, यूज होना, और यहाँ पर मुझे जो backup मिला है, वो है 3R 34 minute का, तो मैं यहाँ पर बैटरी कहूंगा, अगर ठीक ठाथ है Android 10 के इसाब से, कि Android 10 में बैटरी ट्रेन अभी तक काफी जा लेकिन चिंज लोग के हिसाब से क्या कुछ नया है, तो इनिवर्सल चिंज लोग में है, जो आपको कई साथ चीज अपडेट की गई है, टच को है, जो अपडेट कीया गया है, लीनेज के टच के थूप, साथ चाईज है, क्योग वेस में, डिसेवल नोटिक साथ और वाइ जैसे गेम टर्व वगएरा भी आपको सॉरी गेमिंग मोड नॉट गेम टर्व की गेम टर्व तो मीवाई का है होड़ स्पोर्ड फोकस मूड और बाकी चीज़े आपको यहां पर मिल जाती है जासे आप डाक्री उसे एकसेस कर पाऊ गए जो की परफेक्ट है और कई सारी ची बांकी के एप यूज करो तो रूट बताता है हमारा डिवाइस बट अब आप जो पांकी के आप इजली उँज कर पा गए कर फिड आउट रूट के भी और रूट करके भी हाया की यहां पर आन डुट डूट स्कोर फेक है क्योंकि यहां पर आ्टूट डिबात ट्राइ किय बात कि यह लेकिन हलका साब को दिखने को मिलेगा जैसे कि आप अगर फेशुक्क करते हो तो आपको सलाइडरिंग में जो हलका सा lag जैसा feel होगा और smoothness टाइब का आपको lag दिखाई देता है जो कि हमेशा से मिलता हुआ आया है Redmi 4K users के लिए तो अगर आप मेरा opinion जानना चाहते कि ट्राइ करना है या नहीं तो मैं यही कहुँगा कि वाई इसके पहले वड़ा जो अपडेट था Android 10 का work version का उससे काफी ज़्यादा improved हुआ है और थोड़ी बत बैटी में इंक्रीजमेंट आई है तो आप Android 10 यूज करना चाहते हुआ तो इससे आप यूज कर सकते हो लेकिन पाई के कंपेर में आपको बैटीओ का कम देखनी को मिलेगा वहें पर जियो के network के fluctuation के बात की जाए तो आप जियो के network काफी जादा stable कर दिया गया है तो कोई भी fluctuation वगरा देखनी को नहीं मिलता है और साथे साल वोल्टी के जगा HD का sign एड़ कर गया है यहां पर call recording वगरा और calling से रिलेटर सारे features आपको देखनी को मिल जाते हैं तब जियो से call कर पाऊगे लेकिन जियो से video call आपका जो working नहीं है तो video call के लिए आपको WhatsApp या YouTube वगरा है जो यूज करना पढ़े है क्योंकि जो video call सिर्फ प्रोशिव Android Pie पे supportable है Android Pie पे अभी बहुत कम device के लिए देखने को मिला है तो video को यहें पर end करते हैं अगर आपको video पसंद आई है तक थमसब जरूर देए और नेक्ट वीडियो का वेड करें मुझे पता है कि मैं बहुत डिले होके video प्रोवाइड करना हूँ रेड्वी 4 यूजर के लिए क्योंकि भाई आगे से रोम भी कुछ कम आ रही है तो दंदार रोम जब आती है तो मैं आपको video प्रोवाइड कर देता हूँ तो एस्टे ट्यून जरूर करें और आपने अगर नया डिवाइस पर्चेस कर लिया है रेड्वी 4 को छोड़के शेल करके तो वो भी आप मुझे बता देना ताकि मुझे यह पता चल पाए कि कितने हुझे सभी भी अस्टे कर रहे है रेड्वी 4 पर और कितने हुझे से जो यहाँ पर लैक्ट कर चुके है ठीक है गाइज बाबाई